Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं, जिसमें साइंस के अलग-अलग टॉपिक्स को हम यहाँ डिस्कस करते हैं। आज हम फिजिक्स का जो Optics चैप्टर पढ़ रहे थे, लाइट पढ़ रहे थे, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसको कहा जाता है Human Eye. मानव नेत्र जो है ये एक तरीके के लेंस होते हैं, हमारी आईज के अंदर भी एक तरह का लेंस होता है। तो अभी हमने एक फिनोमिना पढ़ा था जिसको कहा जाता है रिफ्रैक्शन, जिसको अपवर्तन कहा जाता है। तो उसके बारे में अच्छे से डिटेल्स लेंगे, किस तरीके से Human Eye के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, किसी एनिमल के अंदर अगर हम और भी कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे कि किसकी, अ, जो है आईज के अंदर, अ, बहुत सारी इमेजेस बनती हैं, हमारी आईज में किस तरह की इमेज बनती है और हमारी आई दूसरे एनिमल से कैसे डिफरेंट है, ब्रेल सिस्टम क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें आज इससे रिलेटेड पढ़ेंगे। तो ये फिजिक्स का टॉपिक है, बट थोड़ा सा इसमें एनाटॉमी की भी बात करेंगे, आईज की बा-, बात करेंगे, तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। Good morning everyone, this is a live session. जो भी क्वेश्चंस होंगे आप लोग जो है यहाँ पे पूछ सकते हैं। विजुअल्स एंड वॉइस आप लोगों को क्लियर आ रहा है, कमेंट सेक्शन में जल्दी से, अ, कंफर्म करेंगे, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो हमको आज जो पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, तो भाई Optics के अंदर हम Human Eye के बारे में देखेंगे। तो Human Eye एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि आई भी एक तरह का क्या है, लेंस है। हमारे आई में भी लेंस होता है और ये जो है बाय कॉन्वेक्स लेंस होता है। तो इस लेंस की हेल्प से हमको जो है इमेज कोई भी नज़र आती है। Good morning everyone. तो इसके अलावा जो है लास्ट सेशन जो बायोलॉजी का हुआ था उसके कुछ क्वेश्चंस थे, उनको पहले डिस्कस करते हैं, फिर आगे चैप्टर प्रोसीड करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हमने देखी हैं, किस तरीके से हम इसको प्रोसीड करना है और क्या अप्रोच रखना है इस चीज़ को पढ़ते हुए। तो इसके अलावा कोई डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं, लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड करेंगे। देखते हैं, पहला क्वेश्चन दिया था मैंने, the gaseous exchange in alveoli is a type of. Alveoli में गैसीय विनिमय एक प्रकार का होता है, वो क्या है? तो मैंने आपको बताया था कि हम जो भी ब्रीथ करते हैं, ब्रीथ करने के बाद वो ट्रैकिया के बाद ब्रोंकियोल्स में जाता है और ब्रोंकियोल्स के बाद अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड होता है और आखिरी में एक site of exchange of gases होती है जिसको आप क्या कहते हैं, इसको एल्वियोली कहा जाता है। ये जो एल्वियोली है, यहाँ पर आपका O2 आता है और आपके ब्लड में चला जाता है। तो वो किस प्रोसेस से जाता है, तो मैंने आपको बताया था यहाँ पर जो है सीधा-सीधा प्रोसेस होता है जिसको कहा जाता है सिंपल डिफ्यूजन।
तो ये कौन से प्रोसेस से होता है? सिंपल डिफ्यूजन से होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा सिंपल डिफ्यूजन, सरल विसरण। तो इस प्रोसेस के थ्रू हमारी जो लंग्स के अंदर जो है गैसेस एक्सचेंज होती हैं। तो कौन सा प्रोसेस हो गया? सरल विसरण का या सिंपल डिफ्यूजन का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे दिया है कि RB, RBC present in the blood of a person residing at higher altitudes, ऊंची, अधिक ऊंचाई पर रहने वाले व्यक्ति के रक्त में मौजूद जो आरबीसी होती हैं वो क्या होती है। अब देखिए होता क्या है, अगर हम नॉर्मल बात करें तो जो लोग ग्राउंड पे रहते हैं, तो ग्राउंड पे रहने पर कोई व्यक्ति अगर ग्राउंड पे रह रहा है तो होता यह है कि यहाँ पर जितनी भी गैसेस होती हैं, एटमॉस्फेयर की जितनी गैसेस हैं वो यहाँ पर मिलती हैं। क्यों मिलती हैं? क्योंकि हर गैस में कोई ना कोई वेट होता है। जैसे ऑक्सीजन की बात कर लें तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8 होता है, इसका एटॉमिक मास 16 होता है। तो भाई ये 16 जो इसका एटॉमिक मास है, कुछ तो मास है, ऐसी नाइट्रोजन का मास है, कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन का मास है। तो ये सारी गैसेस जो होती हैं जिनमें भी वजन होता है, तो ग्रेविटी के कारण ये सबसे नीचे वाली लेयर के आसपास होते हैं। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर कम होता जाता है। टेम्परेचर के कम होने के साथ साथ प्रेशर में भी डिफरेंसेस आते हैं, प्रेशर भी घटता जाता है। तो प्रेशर भी कम रहता है और आपका टेम्परेचर भी कम होता है। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात करें, जो आपका वायुमंडलीय दाब जिसको कहा जाता है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रेशर का अगर हम फॉर्मूला देखेंगे तो प्रेशर क्या होता है? फोर्स अपॉन एरिया। और फोर्स को देखेंगे तो फोर्स क्या होता है? Mass into acceleration. अब अगर किसी चीज का वजन कम होगा, मास कम होगा, तो उसके द्वारा फोर्स भी कम लगाया जाएगा, और अगर फोर्स कम लगाया जाएगा तो भाई प्रेशर भी कम हो जाएगा। तो इसलिए ऊपर जाने पर ऑक्सीजन की वैल्यू कम होती जाती है। आपने देखा होगा जब लोग माउंटेन्स पे चढ़ते हैं, जो माउंटेनियर्स होते हैं, साथ में ऑक्सीजन सिलेंडर्स को लेकर जाते हैं। क्यों लेकर जाते हैं? क्योंकि ऑक्सीजन की मात्रा वहां पर कम होती है। अब सेम चीज ये हो रही है कि भाई आरबीसी हमारी बॉडी में जो होता है, आरबीसी का काम क्या है? आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन लेता है ऑक्सीजन को, वो पूरी बॉडी में ट्रांस, ट्रांसपोर्ट करता है। अब जो लोग बहुत ऊंचाई पर रहते हैं उनके पास क्या होगा? उनके पास तो ऑक्सीजन की कमी है, तो आरबीसी के साथ एक तरीके से एफिनिटी जो होती है वो ऑक्सीजन की होती है। अब इन व्यक्ति के अंदर ऊपर ऑक्सीजन की तो कमी हो रही है, आरबीसी का तो वही शेप होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो ऊंचाई पे लोग रहते हैं उनके अंदर आरबीसी का काउंट बढ़ जाता है, मतलब उनके अंदर आरबीसी ज्यादा मिलेंगे। इसलिए आपने देखा होगा जो पहाड़ों पर रहते हैं, कश्मीरी लोग अगर देखेंगे तो वो थोड़े से रेडिश दिखते हैं।
क्यों दिखते हैं? क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर आरबीसी ज़्यादा है, क्योंकि वो पहाड़ों पर रहने के कारण वहाँ पर ऑक्सीजन की वैल्यू कम है और ऑक्सीजन को जो है मेंटेन करने के लिए उनकी बॉडी ज़्यादा आरबीसी बना जाती है। तो आरबीसी अगर ज़्यादा बनेगी तो अल्टीमेटली उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, संख्या में वृद्धि हो जाएगी। तो बेसिकली उस तरीके से आपको समझना है। आ, सर साइंस साइंस की क्लासेस तो रेगुलरली हो रही हैं, रोज़ाना होती हैं। कौन सी क्लास के बारे में पूछ रहे हो आप लोग? <clears throat> तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आप आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। इसके बाद which of the following are the parts of human respiratory system. अब मानव श्वसन तंत्र के कौन-कौन से अंग हैं इस पर बात करनी है। ट्रैकिया है, डायफ्राम है, लंग्स है या ऑल ऑफ द अबव है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी चीजें आपके ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट होती हैं। तो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम में सारी चीजें आ जाती हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जिनको हमने डिस्कस कर लिया। अब हम वापस बढ़ते हैं, हमारा जो चैप्टर है बिल्कुल वो भी रीजन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेशंस अभी नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल मैं समझ गया हूँ, लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे बीच-बीच में मैं बहुत सारे जो भी अपडेट्स आते रहते हैं उनको लेकर आता रहता हूँ। आप चैनल पे रेगुलर रहिए तो आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो साइंस एंड टेक से रिलेटेड है। आज इवन में जो है आपको एक लेक्चर भी मिलेगा एक बजे, जिसमें मैंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी का UPSC का पेपर को डिस्कस किया हुआ है, तो उसमें भी बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। तीन आ, मतलब आप अगर उस सेशन को देखेंगे तो आपको ये साइंस, क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी क्या है, टेक्नोलॉजी में जब भी पढ़ाता हूँ मैं यही बताता हूँ कि साइंस से ही रिलेटेड है। जो UPSC में भी क्वेश्चंस आए हुए थे, आज डिस्कशन भी होगा उसका, वो भी लेक्चर, तो उसमें आप देखेंगे कि हमने बायोलॉजी के कुछ बायोटेक्नोलॉजी से चीज़ें आई हैं तो उसमें पूरा बायो लगा हुआ है, जैसे वैक्सीन डेवलपमेंट से रिलेटेड है, या फिर हबल टेलीस्कोप है, या जेम्स वेब टेलीस्कोप के ऊपर भी एक क्वेश्चन था, सेलुलोज के ऊपर भी क्वेश्चन था, तो उसमें कवर किया हुआ है। और भी अगर लगता है कोई रिसेंट डेवलपमेंट हो रहा है तो उस पर भी मैं ले लूँगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी बीच बीच में होता रहेगा, डोंट वरी अबाउट दैट. तो शुरू करते हैं सेशन। हमने लाइट चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसको Optics कहा जाता है, प्रकाशिकी कहा जाता है। लाइट के बारे में बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बताई कि कई जो है इसके प्रत्यक्ष स्रोत होते हैं, कुछ अप्रत्यक्ष स्रोत होते हैं, कुछ चीज़ें ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होती हैं जिनके पास खुद की लाइट होती है, कुछ नॉन ल्यूमिनस होते हैं जैसे अर्थ, ह्यूमंस, ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। फिर हमने देखा था कि भाई किस किस तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, कुछ पारदर्शी होते हैं, कुछ अर्ध पारदर्शी होते हैं, कुछ अपारदर्शी होते हैं, transparent object, translucent object and opaque object. और इसी से रिलेटेड लाइट के कुछ फिनोमिनास देख लिए। तो हमने अभी तक दो लाइट के फिनोमिना पढ़ लिए हैं, एक रिफ्लेक्शन पढ़ा और एक रिफ्रैक्शन पढ़ा, एक परावर्तन पढ़ा और एक अपवर्तन पढ़ा। ये दो चीजें बहुत अच्छे से मैंने आपको अभी पढ़ा दी हैं। लाइट्स के अंदर इस तरह की आपको रेज देखने मिलती है, कभी पैरेलल होती है, कहीं कन्वर्जेंस होती है, कभी अभिसारी होती है, कभी अपसारी होती है।
लाइट की स्पीड अलग अलग मीडियम्स में अलग अलग होती जाती है। इसके अलावा लाइट क्या होती है ये चीज़ देखी थी हमने, स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। इसके अलावा रिफ्लेक्शन का फिनोमिना जिस मीडियम में जाती है उसी से टकराकर वापस उसी मीडियम में पहुँच जाती है। इसके अलावा प्लेन मिरर में कैसा होता है, इमेज का मतलब क्या होता है, इन्वर्टेड इमेज का मतलब क्या होता है, इन्वर्जन का मतलब क्या होता है, एंबुलेंस पे इस तरह से क्यों लिखा होता है, ये चीज़ मैंने आपको बताई थी। इसके अलावा इमेजेस कैसे बनती हैं अगर प्लेन मिरर के बीच में कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है तो, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है, angle of incidence, angle of reflection, ये सारी बेसिक बेसिक चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या है, स्पेरिकल मिरर क्या है, दर्पण के बारे में बता चुका हूँ, उत्तल दर्पण अवतल दर्पण क्या होते हैं, कॉन्केव कॉन्वेक्स मिरर, कहाँ पे ऑब्जेक्ट रखने पे कहाँ इमेज बनती है, ये सारी चीज़ें डिस्कस की हुई हैं। रियल वर्चुअल इमेज क्या होती है, आपका वर्चुअल इमेज प्लेन मिरर में क्या होती है, कॉन्वेक्स मिरर में क्या होती है। ऐसे ही मैंने लेंस के अंदर भी बहुत सारे फिनोमिनास बताए थे, कहाँ कहाँ किस चीज़ को यूज़ किया जाता है। ये फिनोमिना आपका रिफ्रैक्शन का है, तो ये रिफ्रैक्शन भी हमने डिस्कस किया हुआ है, जिसको अपवर्तन कहा जाता है। इसके बाद जो है हमने total internal reflection, critical angle, आपतन कोण, ये सारी चीज़ें अच्छे से डिस्कस की हुई थी। ऑप्टिकल फाइबर्स के बारे में बात की थी, मिराज मृग मरीचिका क्या होती है, कौन कौन से ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, लेंस में कौन सा लेंस जो होता है, ये बाय कॉन्वेक्स लेंस ही हमारी ह्यूमन आई के अंदर होता है, ये भी याद रखेंगे जो आज मैं पढ़ाने वाला हूँ। इसके अलावा सारे लेंस में कहाँ ऑब्जेक्ट रखने पे कहाँ इमेज बनती है, ये सारी चीज़ें हमने लास्ट सेशन में डिस्कस की थी। आज हमारा जो टॉपिक है वो है ह्यूमन आई। तो सबसे पहले हम उसके स्ट्रक्चर की बात करेंगे, भाई ह्यूमन आई कैसे होती है, उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं, उन चीज़ों से क्या हमको फ़ायदा होता है और किस चीज़ का क्या पर्पस है। हमको एटलीस्ट पता हो कि भाई ह्यूमन आई में अगर प्यूपिल शब्द आ रहा है, आयरिस शब्द आता है, कॉर्निया शब्द आ रहा है, रेटिना शब्द आ रहा है, तो इनका क्या-क्या मतलब है, तो उन सारी चीज़ों पर फोकस करेंगे। तो आज हमारा पूरा का पूरा फोकस किस पे है, ह्यूमन आई के ऊपर है। ह्यूमन आई की अगर हम बात करें तो eyes are the sensory organs, बहुत एक सेंसरी ऑर्गन है, इसके तहत हम चीज़ों को सेंस कर पाते हैं। अगर हम कोई चीज़ देख रहे हैं तो इससे हमारे ब्रेन में सिग्नल जा रहा है कि ये चीज़ ऐसी है, कोई चीज़ हमारी तरफ आ रही है, कोई भी चीज़ ऐसी है जो हमारे लिए हार्मफुल है, तो हमारे एक्शंस उस हिसाब से होते हैं, हम उस तरह की क्रिया करते हैं ताकि उस चीज़ से बच सकें। तो आईज जो है हमको हर तरह का एक इंटरसेप्शन प्रोवाइड करती है कि क्या चीज़ हो रही है और किस तरीके से हमें रिएक्ट करना चाहिए, हमारा, हमें किस तरीके से क्रिया करनी चाहिए। ये हमारा सेंसरी ऑर्गन है that allow us to see things present in the environment. तो ये क्या है, एक संवेदी अंग है जो पर्यावरण में मौजूद चीज़ों को देखने की अनुमति देता है। दूसरा अगर हम बात करें तो eyes absorb the light rays and forms a visual image and transform this information image to the brain.
क्या करती है? आईज जो भी लाइट आ रही है उस चीज़ को एब्जॉर्ब करती है और उसको ट्रांसफॉर्म कर देती है ब्रेन पे। अगर हमारा ब्रेन प्रॉपर वर्क नहीं करेगा तो हम कोई चीज़ देख भी रहे हैं तो हम नहीं समझ पाएंगे कि अब क्या रिस्पॉन्ड करना चाहिए। तो भाई आईज का जितना बड़ा रोल है उतना ही ब्रेन का बड़ा रोल है कि जो भी सिग्नल ब्रेन तक जा रहे हैं उस चीज़ को डिकोड करना और उस हिसाब से एक्शंस लेना। तो देखा जाए तो क्या है, आंखें प्रकाश किरणों को अवशोषित करती हैं और एक दृश्य छवि जो है वो आपका क्या करती हैं, बनाती हैं और इस जानकारी को मस्तिष्क में बदल देती हैं। इसके अलावा eyes has a spherical structure. ये क्या है? एक spherical structure which is called the eyeballs, and the eyeballs are attached in the eye socket and various muscles are connected to them called the eye muscles, and these muscles allow the movement of the eyeballs. कई बार आपको दूर देखना होता है तो आप आंख छोटी करते हैं, पास देखना होता है तो आंख बड़ी करते हैं। तो ये क्या है? ये आई के अंदर मसल्स हैं, पेशियां हैं जो आपको मदद करती हैं आपके विजन्स को आगे पीछे ले जाने में। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आंख की एक गोलाकार संरचना है जिसमें नेत्र गोलक कहा जाता है और नेत्र गोलक क्षेत्र गर्तिका में जुड़े होते हैं और उनसे विभिन्न मांसपेशियां जुड़ी होती हैं जिन्हें आंख की मांसपेशियां कहा जाता है। और ये मांसपेशियां जो नेत्र गोलक की गति को अनुमति देते हैं कि भाई कब आपको आईज का मूवमेंट कितना करना है, कितना आपको दूर देखना है तो किस तरीके से देखना है, पास देखना है, तो आप विजन आपका बार बार चेंज करते रहते हैं। इसके अलावा the eye are protected with eyelids, इसमें आईलिड्स भी हैं, and they prevent an access of light and dust to enter into the eyes and therefore save the eyes from any outer objects. तो आईलिड्स भी होती हैं हमारी आंखों के ऊपर, तो आंखों को पलक से सुरक्षित किया जाता है। ये अतिरिक्त प्रकाश और धूल को आंखों में प्रवेश करने से रोकते हैं, इसलिए आंखों को किसी भी बाहरी वस्तु से बचाते हैं। अगर हमारी तरफ कोई चीज़ आती है तो हमारी पलकें अपने आप डाउन हो जाती हैं। तो ये पूरा मैकेनिज्म हमारी आंखों में है जो कि एक बहुत सेंसरी ऑर्गन है। अगर इसमें हल्का सा एक धूल का कण भी चला जाता है, एक डस्ट का पार्टिकल भी चला जाता है, तो ये जो है अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए टीयर्स डेवलप कर लेती है, आंसू जो है निकलने लगते हैं हमारे। तो बेसिकली ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिबल ऑर्गन है हमारा और इसके थ्रू हमारा जो लाइफ है वो कंप्लीट होती है, क्योंकि ये सारी चीज़ें ब्रेन तक पहुंचाती है। सारी जितने भी फोटोग्राफिक सिग्नल्स हैं उसको हमारे ब्रेन तक पहुंचाकर हमें रिस्पॉन्ड देने के लिए मदद करती है। तो देखते हैं आई कैसे दिखती है। तो आई को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए कुछ कुछ चीज़ें। यहाँ पर एक लेंस होता है, ये लेंस मैंने आपको बताया किस तरह का होता है, तो ये बाय कॉन्वेक्स फॉर्म का होता है। इसके अलावा इसके अंदर एक मसल होती है जिसको सिलियरी मसल कहा जाता है। इसके अलावा आपका कॉर्निया होता है, प्यूपिल होता है, आइरिस होता है। ये आइरिस का कलर ही जो है बताता है, जैसे कई लोगों की आईज ब्लू दिखती है, ब्राउन दिखती है, तो उसमें आइरिस का बहुत बड़ा रोल रहता है। इसके अलावा अगर हम बात करें, एक स्क्लेरा नाम की भी चीज़ होती है, कोरॉइड होता है और एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जिसको रेटिना कहा जाता है। इसके अलावा ये ऑप्टिकल नर्व होती है, ऑप्टिकल नर्व जो है ये सिग्नल्स आपके ब्रेन तक पहुंचाती है। तो ह्यूमन आई जो है ऐसे बहुत सारी चीज़ों से मिलकर बनी हुई है, जिसमें प्यूपिल भी है, कॉर्निया भी है, आइरिस भी है, सिलरी मसल्स भी है, लिम्बस भी है, कई तरह के लैक्रिमल फ्लूइड भी होते हैं जो आंखों को, अ, मॉइस्चर बनाकर रखते हैं, मतलब आँख की आंखें नम रहती हैं। इसके अलावा आपका ये वाला जो पोर्शन है जिसको आप आईज बाहर देख पाते हैं, तो अगर आप देखेंगे तो आपकी आईज में एक पोर्शन है जो वाइट रंग का दिखता है और बीच में एक ब्लैक होता है, सबका अलग-अलग हो सकता है कलर। तो बेसिकली हमें देखता तो इतना ही है, लेकिन आ-, आ-, आँख के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, लेंस भी काम कर रहा है, स्क्लेरा मसल्स भी है, रेटिना भी है, ऑप्टिकल नर्व भी है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इनका काम क्या है, विट्रस चैम्बर का क्या काम है, सारी एक एक चीज़ पे फोकस करते हैं। तो सबसे पहले देखिए कॉर्निया, सबसे पहली बात कर लेते हैं कॉर्निया की। अब कॉर्निया कौन सा पार्ट हो गया, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये वाला पार्ट, देख लेते हैं इसको अच्छे से ध्यान से। तो हम इसकी बात कर रहे हैं सबसे पहले कॉर्निया की, इस पे क्वेश्चंस डायरेक्ट आते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे कि भाई कॉर्निया का क्या काम है। तो कॉर्निया क्या है, it is a transparent covering present on the outer side of the eye. ये क्या है, एक पारदर्शी चीज है, क्योंकि देखा लाइट तो आनी चाहिए ना, अगर ओपेक हो जाएगा, अपारदर्शी हो जाएगा तो लाइट कैसे ट्रेवल करेगी। तो कॉर्निया सबसे पहली चीज याद रखनी ट्रांसपेरेंट है, जिसके थ्रू लाइट आसानी से अंदर आ सकती है। और it consist of six layers, इसके अंदर कितनी होती है, छह परतें होती हैं। Tear fluids covers cornea and protect the eye. Tear जो फ्लूइड्स होते हैं, मतलब जो आपके आंसू वाले द्रव होते हैं, वो इसको बचा कर रखते हैं और किसी भी तरह से इस पर कोई भी अटैक होता है तो आंसू आकर इसको प्रोटेक्ट करना चालू कर देते हैं। तो टीयर फ्लूइड्स क्या करते हैं, इसको कवर करते हैं। तो कॉर्निया क्या है, एक ट्रांसपेरेंट पार्ट है, जो हम आंखें देख रहे हैं इसमें जो बाहरी भाग है वो ट्रांसपेरेंट भी है और इसके अंदर क्या है, कॉर्निया है, और कॉर्निया में छह लेयर्स होती हैं, टीयर फ्लूइड होता है। इसके बाद दूसरी चीज देखते हैं आइरिस। आइरिस इसकी बात कर रहे हैं हम, तो आइरिस के बारे में बात करें तो it is a dark coloured muscular structure present in the centre of the cornea. तो आपकी जो आंख दिख रही है आपको, इस आंख के अंदर एक जो आपका थोड़ा डार्क पार्ट है, मैंने बताया सब में कलर अलग-अलग होता है, तो आइरिस उस पार्ट को कहते हैं। ये एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है जो सेंटर ऑफ द कॉर्निया होता है, और iris connect of a small opening called pupil, और इसके अंदर एक छोटी सी ओपनिंग होती है जिसको आप क्या कहते हैं, प्यूपिल कहते हैं, through which light enters into the eye. तो लेंस तक लाइट किसके थ्रू जाएगी, प्यूपिल के थ्रू जाएगी। And the iris has colourful pigments. जैसे कई लोगों की आई ग्रे होती है, ब्लू होती है, ब्लैक होती है, ग्रीन होती है, ब्राउन होती है, तो ये किस पे निर्भर करेगा, आइरिस पे निर्भर करेगा। तो आपकी आई हो गई, इस आई के अंदर एक पार्ट है और उसके अंदर भी एक छोटा सा पार्ट है जिसको आप क्या कह रहे हैं, प्यूपिल।
तो प्यूपिल, आइरिस और कॉर्निया। तो ये देखिए, देखिए amount of light that enters the eye is controlled by the iris. हमारी आंखों में कितना प्रकाश जाना चाहिए इसको पूरी तरह से कंट्रोल आइरिस करता है। In other words iris control the pupil. Iris के हाथ में किसका रिमोट कंट्रोल है? तो प्यूपिल का है। तो समझ नहीं आ रहा होगा, सबसे पहले ट्रांसपेरेंट लेयर कॉर्निया, उसके बीच में एक डार्क सब्सटेंस आइरिस, और उसके बीच में एक छोटी सी ओपनिंग, उस छोटी सी ओपनिंग को कहा जाता है आपका प्यूपिल। सर वाटर कहाँ रहता है? देखिए वाटर जो है हमारी बॉडी के अंदर जो <clears throat> जो टीयर्स रहती हैं, एक तो ये पूरा का पूरा विट्रस चैम्बर है ही, इसके अलावा यहाँ पर कई तरह के लेक्रिमल फ्लूइड्स रहते हैं जो अटैच होते हैं आई में। तो हमें कहीं पर भी अगर थोड़ा सा भी अगर आई पे आपका हाथ लग गया या डस्ट चली गई तो वो फ्लूइड एकदम से आने लगता है आई को मॉइस्चर प्रोवाइड करने। तो आई हमेशा कनेक्टेड होती है सारी चीज़ों से कि इसको प्रॉपर फ्लूइड्स मिलता रहे। तो यहाँ तक बात समझ में आ रही होगी कि भाई कॉर्निया हो गया, फिर आयरिस हो गई, फिर प्यूपिल हो गई। अब उसके बाद अंदर जाने पर आपको एक चीज मिलती है जिसको लेंस कहा जाता है। लेंस क्या है? तो भाई लेंस का ही तो काम है। लेंस क्या होते हैं? या तो अभिसारी होते हैं, अपसारी होते हैं, कन्वर्जेंस करना या फिर डाइवर्जेंस करना। तो कन्वर्जेंस का मतलब कि भाई आपको सारी चीजों को जोड़कर एक जगह दिखा देना। तो कॉन्वेक्स जो लेंस होता है उसका काम ही है कन्वर्जेंस का, अभिसार का। तो सारी जगह से प्रकाश की किरणों को लेना और उनको मिलाकर एक इमेज बनाना और हमारे ब्रेन तक पहुंचाना। तो यहाँ पर it is a sphere of a liquid present inside the eye. ये क्या है? एक स्पीयर है लिक्विड का जो अंदर होता है। And the eye lens is located behind the pupil which helps in the formation of image in the eye. तो लेंस यहाँ पर जो दिख रहा है, यहाँ से प्यूपिल से जो भी चीज आई तो लेंस ने उसको डिटेक्ट कर लिया। लेंस ही तो मेन है। अगर आप किसी कैमरा का लेंस बंद कर देंगे तो क्या इमेज निकाल पाएंगे? नहीं निकाल पाएंगे। तो सेम चीज जो है आपका आई के अंदर भी लेंस काम करता है। बिल्कुल। तो यहां तक आपको बात समझ में आ रही होगी। हमने यहाँ तीन चीजें देख ली, कॉर्निया देख लिया, आयरिस देख लिया, प्यूपिल देख लिया और उसके बाद लेंस देख लिया। तो पहला कॉर्निया ट्रांसपेरेंट पार्ट, छह लेयर्स, फ्लूइड्स इसके पास होते हैं, टीयर फ्लूइड्स होते हैं। फिर आयरिस डार्क कलर का पार्ट हो सकता है, सबकी बॉडी में अलग-अलग हो सकता है, किसी का ग्रे हो सकता है, किसी का ग्रीन हो सकता है, किसी का ब्लू हो सकता है, किसी का ब्लैक, ब्राउन, सबकी अलग-अलग आंखें होती है। और उसके अलावा प्यूपिल होती है, ओपनिंग होती है जिसके थ्रू प्रकाश कहाँ जाता है, लेंस तक जाता है। अब लेंस पे ही तो इमेज बनेगी, तो ये पार्ट यहाँ पर हो गए। इसके बाद देखिए रेटिना। रेटिना आपका बहुत महत्वपूर्ण है। इस रेटिना को समझ लिया तो हमारी आईज को हमने बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ जाते हैं। तो देखिए रेटिना कहाँ पर है, दिख रहा है आपको? तो रेटिना यहाँ पे दिख रहा है।
इसकी बात कर रहे हैं हम। अब रेटिना से क्या चीज जुड़ी होती है, तो देखिए retina is a layer located behind the lens. अब रेटिना कहाँ बनता है, मतलब कहाँ है, तो बिहाइंड द लेंस है। सबसे पहले तो आपका कॉर्निया हुआ, आइरिस हुआ, प्यूपिल हुआ, फिर लेंस हुआ, फिर एकदम पीछे जाने पर आपको क्या मिल रहा है, रेटिना मिल रहा है, जो कि कहाँ है, behind the lens at the back of the eye. The eye lens focuses the light that enters into the eye over the retina. अब जो आई लेंस होता है वो फोकस डालता है किसी भी लाइट के ऊपर जो हमारी आंखों में प्रवेश कर रही है ओवर द रेटिना। तो रेटिना पर जाकर इमेज बन पाती है। मतलब देखिए लेंस तो इमेज का फॉर्मेशन करता है, लेकिन रेटिना उस चीज को हमारी ब्रेन तक पहुंचाने में मदद करता है। तो अगर हम बात करें तो retina consist of different nerve cells. इसके पास क्या है, नर्व सेल्स है। नर्व्स का मतलब क्या है आपका, इसके अंदर नर्व्स का मतलब है कई तरह की तंत्रिका है जो हमारे ब्रेन से कनेक्टेड है। तो हम कोई भी इमेज को देख पाएंगे, लेंस काम कर रहा है, लेकिन लेंस के बाद प्रोसेसिंग भी तो जरूरी है। तो वो काम कौन करेगा, वो उससे नर्व सेल से कनेक्टेड है, that perform different task. There are sensory cells that detect the light, they then transform that information into electrical impulse and these electrical impulse are sent to the brain by the optical nerve and two types of vision cells in retina are. अब देखिए यहाँ से समझिए ध्यान से, हम यहाँ क्या बात कर रहे हैं। हम ये बात कर रहे हैं कि अगर आपने कोई कैमरा चलाया हुआ है, उसका कैमरे का लेंस सब कुछ अच्छा है, उसके अंदर बैटरी भी है, लेकिन जो भी आप इमेज ले रहे हैं, मान लिया जाए ये कैमरा आपका प्रॉपर इमेज दिखा रहा है, लेकिन आपने फोटो खींचा और आपके <clears throat> फोन के अंदर वो फोटो दिख ही नहीं पा रहा है। तो बेसिकली इसका ये मतलब हुआ कि आपके प्रोसेसर में कुछ ना कुछ दिक्कत आ रही है, फोन के प्रोसेसर में या कैमरे के प्रोसेसर में, सभी जगह पे होता है कि उस चीज़ को प्रोसेसिंग भी करना तो ज़रूरी है। आपको सीधे सीधे इमेज दिखने से काम नहीं होता है, उस इमेज को लेना, फिर ब्रेन तक पहुंचाना और ब्रेन में उस इमेज को बनाना। हमारे लेंस पर इमेज बनने से काम नहीं, हमारे ब्रेन तक अगर सिग्नल नहीं पहुंचेगा तो हमें समझ ही नहीं आएगा सामने क्या चीज़ है। तो इसलिए हमारा रेटिना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो रेटिना का वही काम है कि एक लेयर है जो बिहाइंड द लेंस है और फोकस जो भी लाइट हमारे आंखों के अंदर आती है, जो इमेज बनती है, उसको ऑप्टिकल नर्व्स की हेल्प से भेजना। अब देखिए नर्व्स जो होती है, हमारी तंत्रिका जो होती है, उनमें सिग्नल का काम होता है। सिग्नल्स मतलब इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के तौर पर इंपल्स हमारे ब्रेन पर ये माइन्यूट मतलब माइनर ऑफ अ सेकेंड जो है ये सारी चीजें हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि भाई पहले इमेज आई फिर ब्रेन के ऊपर गई, दस मिनट इसी में लग गए, तो ये पूरा का पूरा फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में हो जाता है कि पलक झपकते ही आपको सारी चीजें दिखने लगती हैं। सर आंखों से देखने पर चमकता क्यों है?
क्या चीज चमकती है? अब देखो, अगर कोई ऐसी चीज है कि अगर आपका बहुत ज्यादा, जैसे सन को ही आप देखने लगे तो आप प्रॉपर उस पर नहीं देख पाते, क्योंकि उसकी जो इंटेंसिटी ऑफ लाइट है, मतलब जो प्रकाश की तीव्रता है, वो इतनी ज्यादा है कि आपको क्लियर इमेज नहीं दिख पाती। इसलिए लाइट्स को अगर आप देखोगे, घर की एक ट्यूब लाइट को ही देख लो या बल्ब को ही देख लो, तो बहुत टाइम तक देखने पर आपकी आँखों चौंधिया जाती हैं, बहुत ज़्यादा उसमें वो होने लगता है कि आप बार बार वो जो लाइट होती है वो आपके जो लेंस है, रेटिना है, उस पर प्रॉपर एक तरीके से विजन नहीं बना पाती। वही चीज़ आप किसी लेंस के, मतलब किसी ग्लास के थ्रू देखेंगे तो आपको चीज़ें प्रॉपर दिखती हैं। तो समझिए यहाँ पे कि रेटिना का काम क्या है। रेटिना का काम है उस इमेज की प्रोसेसिंग करना, ब्रेन तक उस चीज को पहुंचा देना। तो यहाँ पर रेटिना जो है डिफरेंट नर्व सेल्स हैं जो क्या करते हैं, अलग अलग टास्क परफॉर्म करते हैं। इसके अंदर सेंसरी सेल्स होते हैं जो लाइट को डिटेक्ट करता है और ये ट्रांसफॉर्म कर देता है इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रिकल इंपल्स में, और ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स नर्व्स के थ्रू ब्रेन तक पहुंच जाती है और ब्रेन जो है इन चीजों को फिर सेंस करके आपको बता देता है कि क्या चीज आपको देखने मिल रही है। अब two types of vision cells in the retina. अब ये रेटिना के अंदर बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आप अलग-अलग जानवर देखेंगे, उल्लू को देखेंगे या फिर ईगल की बात करें, चील को देखेंगे, तो इनके अंदर ये रेटिना ही है ऐसी चीज जिसके कारण किसी को दिन में दिखता है, किसी को रात में दिखता है। जैसे उल्लू को सुना है आपने, रात में दिखता है, तो वो किसके कारण है, तो वो भी उसके रेटिना पर डिपेंड है। अगर हम बात करें आपका काइट का, ईगल का, बाज या चील, इनको रात में नहीं दिखता, ये दिन में ही उड़ते हुए दिखेंगे आपको। तो इनका अंदर इस तरह का मैकेनिज्म क्यों है, वो भी इनके रेटिना में है। हमें रात में प्रॉपर नहीं दिखता और थोड़ी देर अगर हम अंधेरे में रहते हैं तो हमें दिखने भी लगता है, थोड़ा-थोड़ा दिखने लगता है। जैसे आप रात में कहीं पर हैं, वहां पे आप लाइट बंद कर दीजिए, तो जैसी लाइट बंद होगी वैसे आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा, लेकिन धीरे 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 थोड़ा थोड़ा दिखना चालू हो जाता है। ऐसा नहीं है कि आप एकदम उल्लू जैसा देखना चालू कर दें कि आपको सब कुछ क्लियर दिख रहा है, तो ऐसा भी नहीं होता है। कई जानवर होते हैं जो रात में ही शिकार करते हैं तो उनको रात में बहुत अच्छा दिखता है। तो वो सारी चीजें कैसे पॉसिबल होती हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ किस चीज के कारण पॉसिबल है, तो रेटिना के कारण पॉसिबल है। तो रेटिना इतना खास है। अब इसमें क्या चीज है, तो इसमें दो चीजें हैं, अगर इनको समझ लिया आपने, रॉड और चॉपस्टिक्स और दूसरा कोन्स, तो आपका काम हो जाएगा। यही दो मेन चीजें होती हैं कि भाई इनके कारण आप रात में देख पाते हैं या रात में नहीं देख पाते हैं। तो ध्यान से समझिए, इसके पास दो विजन सेल्स हैं रेटिना में, एक कहलाता है रॉड्स या इन्हीं को चॉपस्टिक्स कहा जाता है। They get activated in darkness और dim light and responsible for light dark vision. मतलब ये कब एक्टिव होते हैं, रॉड्स जो होती हैं ये एक्टिव तब होंगी जब अंधेरा होगा। तो जिनके अंदर ये बहुत ज्यादा एक्टिवेटेड होती है उनको रात में भी नजर आता है। तो ये कब होंगी, डार्कनेस और डिम लाइट में।
Responsible for light dark vision. इसके अलावा जो कोन्स होते हैं they react to bright light and therefore sense colour in an object. ये जो कोन्स होते हैं ये दिन में या बहुत ब्राइट लाइट में काम करते हैं। तो हम ह्यूमंस के अंदर रॉड्स और कोन्स का बहुत मिला जुला एक तरीके से समीकरण डाला गया है, मतलब एक बैलेंस तरीके से इसको मैनेज किया गया है, एक तरीके से नियंत्रित कर कर हमारी बॉडी में रॉड्स भी हैं, हमारी बॉडी में कोन्स भी हैं। लेकिन जैसे उल्लू की बात करें तो आउल जो होता है इसके अंदर रॉड्स का वैल्यू ज़्यादा होता है, तो इसलिए उसको रात का विजन बहुत अच्छा है। अगर ईगल की बात करें तो उसका कोन्स की ज़्यादा चीज़ें हैं, तो इसलिए उसको डे विजन ज़्यादा अच्छा है, वो दिन में भी दूर से जो है चीज़ों को देख लेता है। इसके अलावा विट्रस चैम्बर की बात करते हैं तो ये दो चीज़ तो इससे ही जुड़ी हुई हैं। इसके बाद विट्रस चैम्बर देखिए, विट्रस चैम्बर मैंने बताया था एक ये बहुत बड़ा सा भाग है जिसको हम विट्रस चैम्बर कह रहे हैं। तो ये विट्रस चैम्बर के बारे में देख लीजिए। The inner space of the eyeball called the transparent vitreous chamber consists of a gel like substance. हमारी आंखों के अंदर एक जेल तरह का सब्सटेंस भरा हुआ है, वो कहां पर है? तो विट्रस चैम्बर में है। और this substance made the right pressure in the eye. हमारी आंख के अंदर एक प्रॉपर दाब बना रहे, दबाव बना रहे, उसका काम किसका है? तो विट्रस चैम्बर में भरे हुए जेल का है। बिल्कुल इससे मेल फीमेल से आई साइट का कोई डिफरेंस नहीं होता है, सब मेल के अंदर और फीमेल्स के अंदर दोनों को एक तरीके से दिखता है। ब्लड की वैल्यू अलग हो जाती है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत वेट वाइज चेंज होता है, लेकिन आंखों से ऐसा कुछ नहीं होता है। आप देखेंगे कि जैसे कई लोग अपनी बॉडी डोनेट कर देते हैं, तो आई डोनेट भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो ऐसा नहीं है कि किसी मेल की आई जो है फीमेल को नहीं लगाई जा सकती या किसी फीमेल की आई मेल को नहीं लगाई जा सकती, ये कोई रिलेशन नहीं होता है, सबकी आंखें एक जैसी होती हैं। इसके अलावा pressure in the eye and maintain the stability of the eye ball. तो आई बॉल जो आकार है उसका बना रहे, उसका प्रेशर बना रहे, वो काम है विट्रस चैम्बर का। अब देखिए होता क्या है, एक स्पॉट होता है जिसको कहा जाता है ब्लाइंड स्पॉट, ये आंख के अंदर होता है। अगर इस स्पॉट पर अगर इमेज बनती है तो नजर नहीं आता, इसलिए इसको ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। तो ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है? There is a point in the eye located at the junction of the retina and the optical nerve where no sensory cells are present. This spot is therefore called blind spot as does not support any vision. तो ये जो ब्लाइंड स्पॉट होता है, इस जगह पे अगर इमेज बनेगी तो आपको नजर ही नहीं आएगा। तो कई लोगों में एज के साथ ब्लाइंड स्पॉट पे कई बार इमेज बनती है, तो इस जगह पे रेटिना पे अगर इमेज बन रही है तो आपको आसानी से नजर आएगा, लेकिन वही इमेज अगर आपकी ब्लाइंड स्पॉट पे पहुंच गई तो कई लोगों को नजर नहीं आता है। एज के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि उनका जो मसल्स होते हैं उनमें चेंजेस आ जाते हैं, तो वो ब्लाइंड स्पॉट पे बनने लगती है।
बिल्कुल आज हम विकास सारी बातें करेंगे, हम बहुत सारे मतलब आईज से रिलेटेड आपको एट द एंड तक सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि भाई आंखों से जुड़ा हुआ क्या होता है, ग्लूकोमा क्या होता है, आपका कैटरेक्ट जिसको मोतियाबिंद होता है उसको क्या कहा जाता है, प्रेसबायोपिया क्या होता है। तो आज हम पूरा का पूरा ह्यूमन आई को अच्छे से चूस लेंगे कि भाई क्या हो सकती है, आई से क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती हैं, वो एट द एंड आपको क्लियर हो जाएंगे। तो ध्यान से अभी देखिए, अभी बहुत सारी चीजें बची हुई हैं, थोड़ा लेक्चर बड़ा होगा ये तो, लेकिन हम आई को पूरी तरह से कवर कर लेंगे। तो यहाँ तक आप एक एक चीज समझ रहे होंगे। हमने कॉर्निया समझ लिया, हमने प्यूपिल समझ लिया, हमने आयरिस समझ लिया, हमने विट्रस चैम्बर को देख लिया, हमने रेटिना की बात कर ली, हमने ऑप्टिकल नर्व की बात कर ली, हमने ब्लाइंड स्पॉट की बात कर ली। तो ये बेसिक बेसिक चीज आप बता सकते हैं। आई का डायग्राम जब भी बनाए मेंस राइटिंग में तो आई का डायग्राम बना दीजिए, फिर इन सारी चीजों को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए। रेटिना के अंदर रॉड्स और कोन्स को जरूर बताइए, यही सारी चीजें बाकी जानवरों में भी मेंटेन करती है, जिनके कारण उनको नाइट विजन और डे विजन हो पाता है पॉसिबल। तो यहां पर हमने ये बात कर ली। अब, अब क्या होता है कि अगर हम बात करें persistence of image on the retina, इसका मतलब क्या हुआ कि किसी चीज को हम कैसे, परसेप्शन क्या होता है कि कैस, किस तरह से चीज को जो है समझना और प्राप्त करना, उसकी बात कर रहे हैं रेटिना पे। तो the image that is formed on the retina persist for one by sixteenth of a second. One by sixteenth of a second का मतलब क्या हो गया? कई बार आपने एनिमेशंस मूवीज देखी होंगी, एनिमेशंस में बहुत जल्दी जल्दी चीजें चलने लगती हैं, तो भी आप उसको आसानी से समझ पाते हैं कि भाई एनिमेशन में ये चीज हुई। तो ये कैसे परसेप्शन कैसे हमारा डेवलप होता है, मतलब किसी चीज को हम देखें और देखने के बाद हमारे ब्रेन तक वो पहुंच भी पाए और उसको हम समझ भी पाए, तो उसके लिए क्या टाइमिंग है। तो बताया जाता है कि रेटिना पर अगर कोई इमेज जो है एक सेकंड का एक बटा छठ सोलवा भाग भी है, मतलब एक सेकंड का सिक्सटींथ टाइम भी अगर हम बात करें, one by sixteenth of a second के लिए भी अगर किसी चीज की हमारी आंखों पे झलक आई है तो हमें दिखेगा, लेकिन इससे तेज अगर कोई चीज निकल जाएगी तो हम देख ही नहीं पाएंगे, समझ ही नहीं पाएंगे कि हमारे सामने आया क्या था। मतलब अगर बहुत कोई तेजी से चीज जा रही है तो हमारी आई उसको तभी डिटेक्ट कर पाएगी जब एक बटा सेकेंड, मतलब one by sixteen of a second में हमारी आई ने उसको देख पाया होगा। तो इसलिए एनिमेशंस जो मूवीज बनाई जाती हैं या कोई भी वीडियोस बनाए जाते हैं तो उनमें ध्यान रखा जाता है कि हमारी आई की जो लिमिट है, हमारी जो एक तरीके से कैपेसिटी है, हमारी जो क्षमता है, उसके आधार पर कोई भी विजुअल्स हमारे आंखों के सामने से निकले। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसलिए if one tries to move 16 still images, अगर कोई चाहे, जैसे एनिमेशन में ही बात कर रहे हैं कि 16 इमेजेस साथ में रखी हैं और एक सेकंड में 16 इमेजेस को निकाल दिया जाए तो हम 16 की 16 देख लेंगे।
Of a moving object in front of our eyes, it appears as if object is moving. तो ये अगर 16 स्टिल इमेज रखी हुई है और उनको जो है एक साथ हट, आ, लाया जाए आंख के सामने से और हटा दिया जाए तो हमको ऐसा लगेगा वो 16 की 16 चीजें मूव कर रही हैं, क्योंकि हमारी वो एक एबिलिटी है। इसलिए एनिमेशंस में आज की डेट पे तो वीएफएक्स आ गया है और भी बहुत सारे ग्राफिक्स, मोशंस, ये सारी चीजें आ गई हैं, लेकिन जब शुरुआत में एनिमेशन चालू हुआ था तो ऐसी इमेजेस बनाई जाती थी और उन इमेजेस को इस तरीके से मूव किया जाता था तो हमारी आई को लगता था कि वो मूव कर रही हैं। This is how animation films and movies works. They are a collection of separate pictures which are moved in a sequence. लेकिन ये है ट्रेडिशनल वे, पारंपरिक तौर पर जब एनिमेशन इस्तेमाल किया जाता था तब की बात है। आज की डेट में टेक्नोलॉजीज डेवलप हो गई हैं, आप आसानी से इन चीजों को देख लेते हैं। However this movement is so fast, around 24 pictures in a second that is appear if they are moving. तो आप अगर हम बात करें तो ये बहुत मूवमेंट तेजी से होता है, 24 पिक्चर्स से भी हो जाता है, लेकिन आज की डेट में चेंज हो चुका है। इसके अलावा एक चीज ध्यान से देखेंगे, यहां पर हम बोल रहे हैं विजन, जो हमारी आंखों की ज्योति होती है जिसको कहा जाता है, उसको बताया जाता है मे डिक्रीज विथ एज। हमारी आई कितनी भी अच्छी रहे लेकिन जैसे जैसे हमारी एज बढ़ेगी तो हमारा विजन्स में जो है अंतर आता जाएगा। हम्म, तो देखिए, अ, किस पॉइंट पर डाउट हो रहा है वो पूछो। देखो यहाँ पे जो विजन जो होता है वो डिक्रीज होता जाता है विथ एज, मतलब जैसे जैसे एज बढ़ेगी तो हमारा विजन में क्या आएगा, ड्रॉप होगा। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि हमारी मसल्स भी धीरे धीरे वीक होती जाती हैं, हमारा लेंस भी जो है वो भी वीक होता जाता है। तो इन सारी चीज़ों के कारण हमारी जैसे जैसे एज बढ़ेगी तो एज बढ़ने के साथ साथ क्या दिक्कत आएगी, तो एज बढ़ने के साथ हमारी विजन कम हो जाएगा। तो बताया जाता है normally a person can see distant and nearby objects through his eyes. एक नॉर्मल व्यक्ति दूर की चीजें भी देख सकता है, पास की चीजें भी देख सकता है, लेकिन उम्र के साथ आपने देखा है लोगों को चश्मे भी लगते हैं। क्यों लगते हैं? क्योंकि बेसिकली किसी को दूर का नजर नहीं आता, किसी को पास का नजर नहीं आता है। तो a person with normal eye can read most comfortable at a distance of 25 centimetre. अगर आपकी आंख से कोई भी चीज 25 सेंटीमीटर दूर है, जब आप पढ़ते हैं तो 25 सेंटीमीटर अगर दूर रखकर आप पढ़ पा रहे हैं तो आपका आई विजन जो है वो नॉर्मल है। However this, uh, distance will decrease with age, लेकिन ये चीज जो है आपकी एज के साथ बदलने लगती है। कई बार आपने देखा होगा लोगों को कि वो दूर रखकर पढ़ते हैं तो उनको क्लियर दिखता है, कई लोग आ-, एकदम आंखों में घुसा लेते हैं तब जाकर उनको देखने मिलता है। तो ये चीज क्या होती है, एज के साथ अलग-अलग हो जाती है। Also sometimes people can see far objects clearly. कई लोगों को दूर की चीजें क्लियर दिखती हैं लेकिन पास की चीजें नहीं दिखती। इस केस को क्या कहा जाता है, तो इसको फार साइटनेस कहा जाता है या हाइपर मेट्रोपिया जो है इसी चीज को कहा जाता है।
इसको जो है आपका दूर की चीजें आपको दिखने लगती हैं, पास की चीजें नहीं दिखती हैं। इसके अलावा similarly some peoples can see the nearby object clearly, लेकिन दूर की चीजें नजर नहीं आती, उनको नियर साइटनेस या मायोपिया कहा जाता है, इसको हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है। Hence they are suitable lens to correct their, इसलिए उनको उस तरह के चश्मे जो है बताए जाते हैं, किसी को कॉन्केव बताया जाता है, किसी को कॉन्वेक्स बताया जाता है, और उस हिसाब से उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर चीजें और पढ़िए। समटाइम्स विथ ओल्ड एज, जैसे जैसे लोगों की उम्र होती है, the lens of the eye can become cloudy और फॉगी। जो लेंस होता है उस पर एक तरीके से क्या होती है, एक धुंध सी जमने लगती है, फॉग जैसा जमने लगता है। तो ये जो कंडीशन होती है इसी को कहा जाता है cataract, with result in loss of vision. जो मेरे से क्वेश्चन अभी पूछा था विकास ने कि सर मोतियाबिंद क्या होता है, उस चीज की बात कर रहे हैं। तो मोतियाबिंद जो होता है, कैटरैक्ट जो होता है, वो यही होता है कि लेंस के ऊपर, आपका लेंस जो होता है उसके ऊपर जो है एक तरीके से परत सी जम जाती है। किस चीज की? तो क्लाउड या फॉगी, मतलब आप देखिए लेंस पूरी जीवन भर काम कर रहा है, तो ऐसी ओल्ड एज में आने पर जो है इसके ऊपर ऐसी लेयर सी जम जाती हैं, परत सी जम जाती हैं, फॉग जैसा हो जाता है, तो आपका विजन प्रॉपर नहीं होगा। फिर आप लेंस लगा के थोड़ी कर लोगे, कॉन्वेक्स लेंस लगा लो, कॉन्केव लेंस लगा लो, उससे कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि आपका लेंस में ही दिक्कत है। इसलिए ऐसे लोगों का ऑपरेशन होता है, उनका लेंस बदल दिया जाता है, और लेंस बदलने के बाद उनको प्रॉपर नजर आने लगता है। लेकिन उसके बाद भी कई लोगों को आपने देखा होगा चश्मे लगाने पड़ते हैं, क्योंकि उनकी आई की जो बेसिकली लेंस तो बदल गया, लेकिन लेंस बदलने के साथ साथ जो विजन में दिक्कत आती थी कि उनको पास का नजर नहीं आ रहा है, दूर का नजर नहीं आ रहा है, तो भी चश्मे लगाने पड़ते हैं। However, this defect can be rectified by removing the lens from the eye and inserting a artificial lens at that place. तो हमारा नॉर्मल लेंस को हटाकर जो प्राकृतिक तौर पे हमें मिला था उसको हटाकर हम नया लेंस लगा लेते हैं और इस दिक्कत को दूर कर लेते हैं। तो देखिए कुछ यहाँ पर डिफेक्ट की बात करते हैं कि कौन-कौन से जो है आई के अंदर हमें दिक्कतें होती हैं। तो एक होता है प्रेस बायोफिया। ये प्रेस बायोफिया क्या होता है? तो आपका जो लेंस का फ्लूइड है, मतलब जो अंदर आपका द्रव भरा हुआ है लेंस के अंदर, वो थोड़ा सा जमने लगता है, तो उस कंडीशन को प्रेस बायोफिया कहा जाता है। इसके अलावा कैटरेक्ट, जिसको मोतियाबिंद कहा जाता है, तो protein structure of lens club together, हमारी एक धुंध सी जम जाना। फिर ग्लूकोमा, ग्लूकोमा जो होता है ये क्या होता है? Abnormal pressure inside the eye. Glaucoma एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी आई के अंदर जो नॉर्मल प्रेशर होना चाहिए वो नहीं हो पाता है, और इसका रिलेशन हमारी ब्लड शुगर से बहुत ज्यादा होता है। अगर जिनको डायबिटीज जैसी कंडीशंस होती है तो ग्लूकोमा जैसी कंडीशंस होने के आसार बढ़ जाते हैं। Myopia due to a strong refractive index of the eye, तो मायोपिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें किसी व्यक्ति को कहाँ की चीजें नजर नहीं आती। तो भाई आपका यहाँ पे मैंने बताया कि भाई some peoples can see nearby object clearly, उनको पास की चीजें तो नजर आ रही है, दूर की चीजें नजर नहीं आ रही है। हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, तो उनको पास की चीजें तो नज़र नहीं आ रही हैं, लेकिन दूर की चीज़ें नज़र आती हैं। और जो जिनको मायोपिया हो जाता है उनको दूर की चीज़ें जो होती हैं वो नज़र नहीं आती, पास की चीज़ें उनको क्लियर दिखती हैं। तो ये हाइपरमेट्रोपिया और मायोपिया का ये है। एक एस्टिग्मेटिज्म भी एक कंडीशन होती है। इस एस्टिग्मेटिज्म में क्या होता है, आपको इस तरह की चीज़ें जो होती हैं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, तो आप किसी पॉइंट पर कंसंट्रेट नहीं कर पाते, तो इस कंडीशन को एस्टिग्मेटिज्म कहा जाता है। तो ये भी एक कंडीशन होती है। अच्छा, मायोपिया है तो मायोपिया वालों को मुझे ये कमेंट सेक्शन में सारे स्टूडेंट्स बताइए, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं, मायोपिया अगर किसी को है और हाइपरमेट्रोपिया है तो इनको कौन सा लेंस जो है, मायोपिया में पहले बताइए कि कौन सा लेंस लगाना चाहिए या कौन सा लेंस डॉक्टर इनको जो है प्रिस्क्राइब करता है कि आप इस लेंस का प्रयोग करिए उतनी ऑप्टिकल डिस्टेंस वाला मायोपिया में। ठीक है, अब देख लेते हैं भाई आंखों की सुरक्षा के लिए क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, क्या-क्या प्रिस्क्राइब्ड है। तो रेगुलर आई चेकअप कहा जाता है। इसके अलावा wear spectacles if eye sight is found weak, अगर आपकी आंखें कमजोर हैं तो इसलिए आपने सुना होगा बार बार कि डॉक्टर्स बोलते हैं कि आप चश्मा जो है क्या करें तो रेगुलरली लगाएं। बिल्कुल, तो मायोपिया बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल डिस्कस करेंगे, हम लेंस फॉर्मूले पे भी आएंगे। आज जो है केवल मैंने ह्यूमन आई को लिया हुआ है इसलिए ह्यूमन आई को अच्छे से कवर कर देंगे। तो अगर किसी को मायोपिया है, मायोपिया का मतलब क्या हो गया कि भाई उनको पास की चीजें तो क्या दिख रही हैं, क्लियर दिख रही हैं, दूर की चीजें नजर नहीं आ रही हैं, तो ऐसे को डॉक्टर बोलेगा कि कॉन्केव लेंस लगाइए, एक अवतल लेंस का प्रयोग कर लिए। और अगर किसी को हाइपरमेट्रोपिया है तो उनको कॉन्वेक्स लेंस सपोज किया जाता है, मतलब उत्तल लेंस लगाने को कहा जाता है। और प्रेसबायोपिया में बायफोकल लेंस, मतलब दोनों तरह का चीज होती है, इसमें ना पास का नजर आता है ना दूर का नजर आता है, ये एज के कारण होता है। तो बायफोकल का मतलब आपका दुई फोकसीय लेंस का प्रयोग किया जाता है और एस्टिग्मेटिज्म में सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल सही चीज आप समझ पा रहे हैं। तो लेंस पर तो मैं बात करूंगा, यहाँ पे आज हम आईज की बात कर रहे हैं, तो कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा प्रेसबायोपिया, कैटरेक्ट क्या है, ग्लोकोमा क्या है, एस्टिग्मेटिज्म क्या है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बताया कि जो ये चीज़ है इनके लिए सपोज किया जाता है आई चेकअप कराइए, रेगुलरली स्पेक्स को पहनिए। इसके अलावा ऑलवेज स्टडी और वॉच टीवी ना सफिशिएंट लाइट। जब भी आप टीवी देख रहे हो या फोन चला रहे हो तो आप लाइट अगर जितना, अ, ज-, अ, कम लाइट में चलाएंगे तो आपकी आई पे स्ट्रेस ज्यादा आएगा और स्ट्रेस ज्यादा आएगा तो उससे आई साइट वीक होगी। Excess of insufficient light can both lead to problems. अगर आप बहुत ज्यादा लाइट में हैं तो भी आंखों पे दिक्कत होगी, बहुत कम लाइट में है तो भी दिक्कत होगी। Insufficient light can cause strain and leads to a headache. कई लोगों को हेडेक भी होने लगता है, तो वो भी चीज इसके कारण है क्योंकि हमारी बॉडी एक प्रॉपर सिस्टम बना हुआ है कि हमें किस तरीके से रहना है। हमने आज बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजें डेवलप कर ली हैं, बहुत सारी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है, बट हमारी आई साइट के लिए ये सारी चीज़ों नहीं पता है उसको। उन, वो जो सिस्टम है उनको नेचुरल लाइट का ही फिनोमिना ज़्यादा, अ, रहता है। Do not look at the sharp source of light like sun directly. अगर आप सन को भी डायरेक्टली बहुत ज़्यादा देखेंगे कि भाई दिन के दो बजे आप जो है सन को देखने चालू हो जाएंगे तो आपकी आई के अंदर वो भी जो है दिक्कत होना चालू होगी। If dust enters into the eye one should not rub them, rather wash them straight away. अगर आई के अंदर डस्ट जाता है तो उसको पानी से धोना चाहिए, ना कि रब करने से दिक्कत होगी। Maintain a normal distance while reading और वॉचिंग टीवी। तो टीवी वगैरह देखना ही है तो आपको बचपन से मम्मी पापा बता रहे हैं, मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। Take a balance diet to ensure that you get the right nutrition. अब देखिए आई साइट के लिए आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप बैलेंस डाइट नहीं लेंगे तो आपके हर ऑर्गन्स में कोई ना कोई बीमारी हो जाती है टाइम के साथ। तो वैसे ही आई के साथ भी है, तो आई के लिए भी अलग-अलग चीजें प्रिस्क्राइब की जाती हैं, तो बैलेंस डाइट बहुत ज्यादा वर्क करता है। इसके अलावा एक चीज हो-, सुनी होगी आपने कि लोगों को नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, तो ये क्यों होता है, इस चीज पर थोड़ी सी बात करते हैं। तो देखा जाए तो नाइट ब्लाइंडनेस, जिसको इसका साइंटिफिक नाम याद रख लीजिए, निक्टेलोपिया कहा जाता है। ये निक्टेलोपिया जो है इस पे डायरेक्ट जो है आपको मेंस में क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए ये चीज याद रखेंगे कि आप सबको नाइट ब्लाइंडनेस पता है लेकिन निक्टेलोपिया नहीं पता है। तो याद रखेंगे नाइट ब्लाइंडनेस को ही क्या कहा जाता है, निक्टेलोपिया कहा जाता है। Is a defect in the vision in which people cannot view things properly in dim light or at night. रात होते ही नजर ना आना, ये चीज होती है। तो it occurs due to the lack of vitamin A. तो विटामिन ए जो होता है जिसका साइंटिफिक नेम क्या है, रेटिनॉल। तो भाई रेटिना से जुड़ा हुआ है निक्टेलोपिया और इसके कारण आपको रात में नहीं नजर आएगा। तो बेसिकली विटामिन ए का सोर्स लीजिए और बॉडी में सफिशिएंट जो है उसको बना लीजिए। Hence we always take food that are rich in vitamin A, जैसे ब्रोकली हो गए, ग्रीन वेजिटेबल्स, कैरेट, गाजर, मिल्क, एग्स, कर्ड, पपाया, मैंगो, ये सारी चीजों में विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। उनको खाएंगे तो नाइट ब्लाइंडनेस जैसी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसका बस ये नाम जरूर याद रखिएगा, निक्टेलोपिया कहा जाता है इसको। इसके अलावा आपने देखा होगा कई लोगों की जो है बचपन से जो है या फिर उनको किसी का, कारणवश जो है क्या होता है, कई बार दिखने में प्रॉब्लम होती है, विजुअली इम्पेयर्ड जिन जो लोग होते हैं या नेत्र दृष्टि दोष जिन लोगों को होता है उनको जो है बात कर रहे हैं हम। तो क्या होता है, visual impairment is also known as vision loss. कई लोगों को नजर ही नहीं आता है, हम उनकी बात कर रहे हैं। तो person with vision loss can not see at all. अब देखा जाए तो किसी को दूर का नहीं दिख रहा है, किसी को पास का नहीं दिख रहा है, तो भाई डॉक्टर ने अलग अलग स्पेक्स, किसी को सिलेंड्रिकल लेंस बता दिया, किसी को बायफोकल लेंस बता दिया, किसी को मोतियाबिंद हो गया तो उसका ऑपरेशन कर दिया, लेकिन किसी को दिख ही नहीं रहा है तो फिर क्या चीज़ होती है? तो उसके लिए आपने सुना होगा एक ब्रेल नाम की लिपि होती है, ब्रेल सिस्टम होता है जो ऐसे लोगों के लिए मदद करता है किसी चीज़ को पढ़ने के लिए, लिखने के लिए। तो हम वहां पर बात कर रहे हैं। तो this loss of vision is up to a degree. कई लोगों को थोड़ा बहुत नजर आता है, किसी को बिल्कुल नजर नहीं आता। That can not be corrected using usual means like glasses और लेंस। अगर किसी को बिल्कुल नजर नहीं आ रहा है या थोड़ा नजर नहीं आ रहा तो लेंस काम नहीं करेंगे। तो the people who have no eye sight at all senses listening, touching sharply which allows them to do a day to day activities. लेकिन जिनको नजर नहीं आता है, ऐसे अगर किसी में दिक्कत होती है तो उनके दूसरे सेंस काफी जो है एक्टिव होते हैं। जैसे उनको जो है सुनकर बहुत तेजी से पता चल जाता है, टच जो होता है उनका बहुत ज्यादा शार्प हो जाता है। तो इसी के लिए जो है आपका कई तरह के जो आपने देखा होगा ब्रेल सिस्टम्स को डेवलप किया जाता है। ये ब्रेल सिस्टम जो है इनको लिखने और पढ़ने में मदद करता है। इसमें जो है कुछ इस तरीके से आपके अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ये इसको टच करते हैं और उस बेसिस पर ये जो है उस चीज़ को पता कर पाते हैं कि क्या लिखा हुआ है। तो इस लिपि को ब्रेल लिपि कहा जाता है। इसके अलावा अगर विजुअली नॉन ऑप्टिकल एड्स ऐसे होते हैं, मतलब ऑप्टिकल एड्स का मतलब क्या हो गया कि आपने उनको कोई लेंस दे दिया, कोई तरह का मिरर दे दिया, या इस तरह के कोई ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो है, प्रकाशिकी जो तरह की वस्तुएं होती हैं उनको प्रदान करके उनका जो विजन है, उनकी जो ज्योति है उसमें मदद हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो नॉन ऑप्टिकल होती हैं, जिनमें ऑप्टिक्स से रिलेटेड नहीं है, प्रकाश से रिलेटेड नहीं है। तो कई तरह के विजुअल एड्स की बात करते हैं। विजुअल एड्स क्या होते हैं? तो they are used to magnify words, ensuring appropriate intensity of light falls upon the eye so that the person can recognise the words. जैसे यहाँ पर देखिए, कई लोगों को बहुत छोट ऐ, ऐसी चीजें होती है कि भाई बिल्कुल नजर नहीं आ रही, तो नॉन ऑप्टिकल एड्स में इस तरह के मैग्नीफायर्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें tactical aids using sense of touch, they include braille writer slate, जो मैंने बताया कि ब्रेल का इस्तेमाल करते हैं और उससे कोई भी चीज़ को पता कर पाते हैं। इसके अलावा auditory aids using sense of listening, तो यहाँ पर ऑडियो टेप्स आते हैं या फिर टॉकिंग बुक्स आती हैं जिसके जरिए वो लोग सुन पाते हैं। इसके अलावा electronic aids, they include talking calculators, computers, close circuit televisions, audio CDs, तो वो ऐसे विजुअली चैलेंज लोगों के लिए मदद करता है।
ठीक है। इसके अलावा ऑप्टिकल एड्स की, ये तो नॉन ऑप्टिकल एड्स हो गए जिनमें प्रकाश के कोई भी नियम का काम नहीं हो रहा था। जितने भी यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिए इनमें प्रकाश का कोई नियम नहीं लग रहा है, लाइट के लॉज नहीं लग रहे हैं, तो ये नॉन ऑप्टिकल एड्स हैं। अगर ऑप्टिकल एड्स की बात करें, bifocal lens, contact lens, tinted lens, magnifier, telescope aids, ये जो है सारी चीजें लिमिटेशंस ऑफ आई को ठीक करने के लिए होती हैं। इसके अलावा आपका चॉक बोर्ड्स और क्लास डेमोन्स्ट्रेशन के लिए टेलीस्कोपिक एड्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये मैग्नीफायर की मैंने बात बताई। फिर ब्रेल सिस्टम में वही होता है, जो विजुअली देख नहीं पाते हैं उनके लिए इस तरह का सिस्टम होता है। इसको जो है 1821 में जो है लुई ब्रेल ने डेवलप किया था, उन्हीं के नाम पर इसको ब्रेल सिस्टम कहा जाता है। इसको जो है 1932 में जाके सभी लोगों ने अडॉप्ट किया। For many common languages including Hindi, Sanskrit, Tamil, Telugu, mathematics and scientific notation, Braille code सब चीज़ों के लिए प्रेजेंट है। अगर कोई हिंदी पढ़ना चाहता है, कोई संस्कृत पढ़ना चाहता है, इंग्लिश पढ़ना चाहता है, इन सारी लैंग्वेजेस के लिए। The Braille code there are 63 dots, इसमें 63 डॉट्स होते हैं और 63 कैरेक्टर्स होते हैं, और these are arrange in a cell of two vertical rows. इनके अंदर वर्टिकल रोज में इनको लगाया जाता है। फिर जो लोग विजुअली इंपेयर्ड होते हैं उनको ये चीज़ सिखाई जाती है, तब जाकर वो सीख पाते हैं। A patterns are embossed with a braille sheet that allow a person to read by touching the pattern. आपने देखा होगा ट्रेन्स वगैरह में, एटीएम्स वगैरह में ये ब्रेल सिस्टम इस तरीके से डेवलप किया जाता है, जिससे लोग आसानी से, ऐसे लोग जो नहीं देख पाते हैं उनको भी चीज़ें समझने आती हैं, तो इसको ब्रेल सिस्टम कहा जाता है। इसके अलावा कुछ आईज देख लेते हैं कि कौन-कौन से जानवरों में किस तरीके से उनको नजर आता है। तो सबसे पहले क्रैब की बात करते हैं, केकड़े की बात करते हैं। केकड़े के पास छोटी-छोटी सी आंखें होती हैं, ऐसे देखेंगे आप तो इसके पास ये रहती हैं, ये आईज ऐसी होती हैं, ये पीछे भी देख सकता है, आगे भी देख सकता है, तो पूरा 360 डिग्री ये देख सकता है। Crabs have small eyes but they can look round them with them behind them, मतलब इवन पीछे भी देख सकते हैं, आगे भी देख सकते हैं, केकड़ों की बात हो रही है। अब देखिए बटरफ्लाइज, इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिए। बटरफ्लाइज के पास हजारों आंखें होती हैं, मतलब उनकी आंखें ऐसे छोटी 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 बहुत सारी आंखें होती हैं इनके पास। तो बेसिकली ये आई क्या होती है, तो जैसे अगर हम एक आंख बंद कर लें तो भी हमें पूरा नजर आएगा कि हमारे सामने कोई व्यक्ति खड़ा है। लेकिन जो अगर बटरफ्लाइज की आईज की बात करें, जो एक तरीके से तितली है उसकी आंखों की बात करें, तो उसके अंदर बहुत सारी छोटी-छोटी आंखें और उन छोटी-छोटी आंखों पर एक-एक फ्रेम बनता है। जैसे कि अगर इनकी आंखों की बात करें कि इनको जो है आपका मोबाइल देखना है, तो मोबाइल में आपका पूरा मोबाइल फोन एक आंख से नहीं दिखेगा, इनको एक छोटा सा पोर्शन आपके मोबाइल फोन का दिखेगा, दूसरी आंख से दूसरा पोर्शन दिखेगा, तीसरी आंख से ऐसे करते करते इनकी को अगर ये पूरा फोन देखना है तो इनकी सारी आंखें मिलकर जो है उस इमेज को बनाती है। लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं है, हमारे पास कंप्लीट विजन आता है, हमारे पास इनकम्प्लीट विजन नहीं आता है कि हमारी एक आंख से हमें आधा नजर आएगा, दूसरी आंख से वो इंसान पूरा नजर आएगा, ऐसा नहीं होता। हमारा एक आंख भी होती है तो उससे भी अगर आपने एक आईज क्लोज करी है तो भी दिखती है। लेकिन याद रखेंगे बटरफ्लाइज में ऐसी हजारों आंखें होती हैं और एक एक आईज पर अलग अलग फ्रेम बनता है।
Butterflies have big eyes that consist of thousand of small eyes which allow them to see in the front and the back. इसके बाद देखिए नाइट आउल, नाइट बर्ड्स जितनी भी होती हैं जिनको रात में नजर आता है तो उनकी बात कर रहे हैं, इसमें उल्लू की भी बात कर रहे हैं। Night owls are able to see things more clearly in the night rather than day time. उनको दिन में साफ न-, नजर नहीं आता लेकिन रात में बहुत अच्छा नजर आता है। क्यों नजर आता है? This is so because the cornea of their eyes is large with a large pupil which allow light to enter into the eye at the night time. However their eyes have a large number of rod cells. देखिए याद करिए रेटिना में रॉड पड़ा, कोन्स पड़ा, तो इनमें रॉड सेल्स ज्यादा होते हैं तो ये रात में अच्छे से देख पाते हैं rather than cones that allow them to see at the night easily. तो ऐसे कई जानवर हैं, कई ऐसे वाइल्ड एनिमल्स हैं जो रात में शिकार करते हैं, तो उनकी बॉडी के अंदर जो है रॉड्स की वैल्यू ज़्यादा होती है। ऐसे ही काइट, ईगल, बाज की बात करें, चील की बात करें, तो ये जो है इनके अंदर कोन्स की संख्या ज़्यादा होती है, तो ये दिन में अच्छा आसानी से देख सकते हैं। तो these birds can see very well during day time but have decrease vision at night, और रात आते आते इनका विजन कम हो जाता है। इनको कोई विटामिन ए की कमी नहीं है, इनके पास रॉड्स और कोन्स की चीज़ है। हमारे अंदर रॉड्स और कोन्स बैलेंस वे में डला हुआ है। This is because they have a large number of cone cells and a few rod cells. तो होप आईज के बारे में कुछ कुछ बेसिक बेसिक जानकारी आज के क्लास से आपको हुई होगी कि हमने किस तरीके से इस चीज़ को देखा है, क्या होती हैं आई, आई के अंदर क्या मैकेनिज्म्स हैं, किस तरह से जो है विजुअल एड्स क्या होते हैं, नॉन ऑप्टिकल एड्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ डिस्कस करी हैं। कोई भी चीज़ में अगर डाउट होगा कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर बता देंगे। इसके अलावा और भी कहीं कुछ लगता है तो मुझे ज़रूर बताएंगे। तो आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया है person went for a medical checkup and found that curvature of his eye lens is increasing, which defect is likely to suffer from. एक व्यक्ति मेडिकल चेकअप के लिए गया, पाया उसकी आंखों के लेंस की वक्रता बढ़ रही है, मतलब उसका लेंस का जो साइज है वो बढ़ रहा है, तो वो किन दोषों से ग्रस्त हो सकता है? मायोपिया से, कैटरैक्ट से, प्रेसबायोपिया से, हाइपरमेट्रोपिया से, निकट दृष्टि दोष, मोतियाबिंद, जरा दृष्टि दोष या दीर्घ दृष्टि, इनमें से किससे हो रहा है? <clears throat> बिल्कुल हाँ, रेटिना के अंदर ही रॉड सेल्स और कॉन सेल्स होते हैं, इसी पर निर्भरता होती है। अगर आप ये लिख कर आएंगे एग्जाम्स में तो ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और आपको क्लैरिटी भी रहेगी कि भाई रॉड्स और कोन्स पर ही पूरी का पूरा खेल है। एनसीईआरटीज में दिया हुआ है, कई चीज़ें ऐसी हैं जो स्टैंडर्ड बुक्स में नहीं दी होती हैं, लेकिन छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, यही आपकी बिल्ड करते हैं। तो इसका आंसर की कोशिश करेंगे, नहीं बनेगा तो मैं नेक्स्ट क्लास में ज़रूर बताऊंगा। इसके अलावा in which part of the human eye is the image of an object is formed, मानव आंख के किस भाग में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? आइरिस में, आंख की पुतली में, प्यूपिल में, रेटिना में या फिर कॉर्निया में? तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर तो आप सभी देख सकते हैं। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, the front transparent part of the sclera is known as. श्वेत पटल के सामने पारदर्शी भाग के रूप में जाना जाता है किस चीज को? रेटिना को, कोन्स को, लेंस को, कॉर्निया को। तो ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर भी सभी लोग देंगे।
इसके अलावा नहीं बनेगा तो नेक्स्ट क्लास में तो मैं सारे क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ, जो भी डाउट्स लगते हैं उन चीज़ों को लिख दिया करिए आप लोग, तो उस पर हम बिल्कुल डिस्कशन कर लेंगे बीच बीच में। इसलिए मैं लाइव सेशन लेता रहता हूँ कि आप लोगों के जो भी डाउट्स हैं उन चीज़ों को हम यहाँ पर केटर कर देंगे। तो ऐसे बीच बीच में एक आध क्लास हम लाइव रखेंगे जिससे जो भी बीच में दिक्कतें आएंगी, एक थोड़ा सा पोर्शन, वैसे तो काफ़ी कुछ चीज़ें हो चुकी हैं, बीच में हम एक डाउट सेशन भी लेकर आ जाएंगे जिसमें अलग किसी दिन एक सब्जेक्ट को लेते हुए किसी टॉपिक्स को डिसाइड कर लेंगे और उस बेसिस पर जो जो संभावनाएं हो सकती हैं उनके क्वेश्चंस मैं आपके ले लूँगा। इसके अलावा कोई डाउट्स लगते हैं तो यहाँ पर आप ज़रूर लिखकर भेज दीजिए, मुझे मेल कर दीजिए कि इस पर डिस्कशन ज़रूर कर, करना है, या कोई भी क्वेश्चंस कहीं पर आपको नज़र आता है, एग्जाम्स में कोई चीज़ पूछी गई है जो आपको नहीं समझ में आ रही है, तो बिल्कुल मुझे मेल या किसी भी हैंडल पर भेज देंगे तो हम उसको क्लास में ज़रूर डिस्कस कर लेंगे। साथ साथ आप टेलीग्राम ग्रुप पे भी डाल सकते हैं, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। अभी पीडीएफ सारी मैं जितनी भी अभी पेंडिंग्स हैं उनको वहाँ पर अपलोड कर दूंगा। और कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन भी ओपन है, कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो होप आज का सेशन आप सभी लोगों के लिए जो है इंटरेस्टिंग रहा होगा, कुछ जो है कुछ नई इन्फॉर्मेशंस आपको मिली होंगी। तो इसी इन्फॉर्मेशंस को लगे जो है बनाए रखिए, एग्जाम्स में बहुत अच्छे से प्रिपेयर करते चलिए और कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक एक सब्जेक्ट को कंसिस्टेंटली पढ़ते रहिए और अच्छे से कमांड करिए कि ताकि हमें एग्जाम्स में इससे पूरी पूरी हेल्प मिल सके। Thank you very much for watching this, have a great day.